हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे L&T finance holding limited के बारे में। देखिएगा, ऐसे कुछ शेयर्स हैं जहां पर कि काफ़ी रिटेल पार्टिसिपेशन है जिन शेयर्स के अंदर, और उनमें एक और ख़ास बात जो है ये कि उनमें एक अच्छा रनअप आया। तो बहुत सारे जो व्यूअर्स हैं वो इस तरीके के सवाल कर रहे थे कि सर क्या अभी ख़रीदना चाहिए? नहीं, मुझे नहीं लगता कि अभी ख़रीदने का भाव है यहाँ पे। देखिएगा, फाइनेंशियल्स में जिस तरीके की तेज़ी हुई है यहाँ पर जो बड़े प्लेयर्स हैं, मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि वो प्रॉफिट बुक करते हुए नजर आएंगे। ये जो रैली है ये वास्तव में इसीलिए ऊपर की तरफ आई है कि जो बड़े प्लेयर्स हैं वो शायद यहाँ पर अपनी इस तरीके की पोजीशंस बनाएंगे कि प्रॉफिट बुक कर सकें। अगर हम L&T finance holding की बात करें तो रिजल्ट्स अच्छे थे पिछले क्वार्टर के भी, जो मैंने रिजल्ट एनालिसिस किए थे, लेकिन अभी भी जो है पेन जो है सिस्टम के अंदर बाकी है और आप ये नहीं कह सकते कि अगले छः से आठ महीने तक जो है यहाँ पर कोई रिलीफ जो है किसी तरीके का मिलेगा। तो असेट्स क्वालिटी के कंसर्न्स हैं, तो कुछ टेक्निकल जो गैप्स हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो टेक्निकल गैप्स हैं तो शायद उनको फिल करने के लिए एक बार मार्केट आ सकती है। तो करीबन एक सौ दस रुपये मैक्सिमम लेवल पर ये शेयर का प्राइस जा सकता है। लेकिन ये देखिएगा, ये जो गैप्स हैं ये काफ़ी जो है यहाँ पे सप्लाई आई थी पहले भी, तो अभी ये जो नाइन्टी रुपीज़ के आसपास तो हो सकता है कि ये आराम से ईजिली तोड़ दे, लेकिन सौ रुपये के आसपास काफ़ी तगड़े रेजिस्टेंस आएंगे और एक सौ दस रुपये तक वो रेजिस्टेंस चलते हुए नजर आएंगे। और वहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि काफ़ी अच्छी प्रॉफिट बुकिंग आएगी और ऐसा नहीं है कि अभी भी एक तरफा ऊपर की तरफ जो है मार्केट जाएगी। तो यहाँ पर क्योंकि निफ्टी तेरह हज़ार के ऊपर है, बैंक निफ्टी उनतीस सात सौ पे है, तो फाइनेंशियल्स में पहले ही बहुत अच्छी तेज़ी हो चुकी है। तो बड़े प्लेयर्स यहाँ पे अभी वॉल्यूम के साथ जो है प्ले कर रहे हैं, लेकिन जो भी सौदे फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस के अंदर हैं उन सभी पैरामीटर्स को अगर हम देखें तो यहाँ पर एक अच्छी खासी जो है प्रॉफिट बुकिंग यहाँ से चार पाँच रुपए के ऊपर जो है स्टार्ट हो सकती है। हालांकि बहुत अच्छे वॉल्यूम्स के साथ जो है माल खरीदा गया है, लेकिन ऐसा पहले भी देखने के लिए मिला था। देखिएगा जब जून के अंदर एक अच्छी जो है रैली यहाँ से हुई थी अच्छे वॉल्यूम्स के साथ, और फिर देखिएगा फिर प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हो गई थी। हालांकि और वो प्राइजेस भी नीचे की तरफ थे, अब ऊपर के प्राइजेस हैं तो वॉल्यूम भी ज़्यादा चाहिए था क्योंकि पैसा भी ज़्यादा चाहिए था। तो मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि यहाँ पर एक प्रॉफिट बुकिंग जो है आ सकती है। और जो एन बी एफ सीज़ या फाइनेंशियल स्पेस के अंदर जो आर बी आई का वर्किंग ग्रुप से जो रिलेटेड जो न्यूज़ थी कि एन बी एफ सी भी बैंकिंग लाइसेंस के लिए जो है प्ले कर सकती हैं, इसीलिए आप देखिएगा A B capital, Bajaj finance और इस तरीके की जो company L&T finance holding, इनमें अच्छी तेज़ी जो है देखने के लिए मिली है। तो यहाँ पर ये यूफोरिक रन भी जो है हो सकता है। तो यहाँ पर आपको जो ट्रेडर्स हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि वहाँ पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ उनको ट्रेड करना चाहिए। तो यहाँ पर जो इन्वेस्टर्स हैं और जिन्होंने नीचे के लेवल पे लिया था या शॉर्ट टर्म्स के जो ट्रेडर्स हैं वो प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म के अंदर देखिएगा ये कंपनी का जो है बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है, लेकिन जो लोन अभी इन्होंने पीछे दिए हैं वो कोविड की वजह से काफ़ी जो है सीवियर पेन उसके अंदर देखने के लिए मिल सकता है। तो यहाँ पर मुझे अभी ऐसा लगता है कि risk and reward short term के अंदर शॉर्ट टू मीडियम टर्म के अंदर जो है यहाँ पे एक प्रॉफिट बुकिंग आएगी। ये जो है मेरे पर्सनल व्यूज़ हैं, तो आप किसी भी तरीके का निवेश करें तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लें और उसके बाद ही अंतिम फैसले पर पहुँचे। और आप ये भी देख सकते हैं कि अभी जो वैल्यूएशन है वो आपको 12 के पी पर मिल रहे हैं और इंडस्ट्री का 36 है, लेकिन इस इंडस्ट्री के पी के अंदर H D F C limited, Bajaj finance जैसी दिग्गज कंपनियां हैं, जिसकी वजह से आपको ये शेयर सस्ता लगता होगा पी वैल्यूएशन पर। और देखिएगा बुक वैल्यू 73 है, तो अभी प्राइस टू बुक वैल्यू से भी ऊपर ये शेयर चला गया है। हालांकि इनके पास एक जो म्यूचुअल फंड्स का बिजनेस है वो काफ़ी मुझे बेहतर लगता है और हालांकि बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है, लेकिन फिर भी अब जिस तरीके का वर्किंग एनवायरनमेंट है उस तरीके से मुझे लगता है कि एक प्रॉफिट बुकिंग पाँच या छः रुपये जैसे ही ये शेयर और ऊपर की तरफ जाएगा तो एक अच्छी खासी जो है प्रॉफिट बुकिंग देखने के लिए मिलेगी। ये जो एनालिसिस है ये केवल और केवल ट्रेड से रिलेटेड है, इन्वेस्टमेंट के लिए जो है मैंने ये एनालिसिस नहीं किया है। तो अभी अगले क्वार्टर रिजल्ट्स के बाद जो है हमें और थोड़ी सी पिक्चर क्लियर होती हुई नजर आएगी। हालांकि मॉरेटोरियम की तलवार अभी भी जो है लटकी हुई है और वो जो सारे मामले डिस्प्यूट्स में चले गए हैं और अभी तक सुप्रीम कोर्ट से कोई ज़्यादा क्लियरिटी जो है हमें मिली नहीं है। तो अभी भी मुझे इस सेक्टर के ऊपर काफ़ी जो है ऐसा नहीं लगता कि बहुत अच्छा रन आएगा। हालांकि देखिएगा मार्केट के अंदर न्यूज़ फ्लो फेंक के जो है चीज़ें रन की जाती हैं और जो बड़े प्लेयर्स हैं इस तरीके से अपने माल को ऊपर की तरफ जो है ऑफलोड भी पहले भी पास्ट में करते रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि इसमें एक ऊपर के लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग आती हुई नज़र आएगी। ये मेरे व्यक्तिगत व्यू हैं, आप देखिएगा जो भी निवेश करें वो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेने के बाद ही करें। वीडियो कैसी लगी जरूर से जरूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.